दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे गुजरात और बेंगलोर के बीच में जो आईपीएल 2022 का मैच होने वाला है, इसको कवर करेंगे। सबसे पहले आपको बता दूं, ये जो मैच खेला जाएगा ना भाई, ये खेला जाएगा दोपहर को साढ़े तीन बजे खेला जाएगा। इसके बाद में आज के दिन में आपको दूसरा मैच और देखने को मिलेगा जो रात को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा, ठीक है। तो दोनों मैच की मैं वीडियो आपके लिए कवर करने वाला हूँ। सबसे पहले इस मैच के ऊपर फोकस करेंगे जो साढ़े तीन बजे खेला जाएगा, जो गुजरात और बेंगलोर की टीम के बीच में होने वाला है। तो डिटेल में इस मैच को कवर करेंगे, दोनों टीम्स के जितने भी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स होंगे सभी के आपको मैचअप्स बताऊँगा, यानी कि बैट्समैन वर्सेज बॉलर्स के मैचअप देखने वाले हैं, कौन सा बैट्समैन किसके सामने रन्स कर सकता है या फिर किसके सामने आउट हो सकता है, वो सारी चीज़ें आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो में आप लोग एंड तक बने रहना और कोशिश करना कि इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट ज़रूर देख पाओ, क्योंकि आज के दिन का इस वीडियो इस मैच का देखो सेकंड वीडियो लेके आना भाई मेरे हिसाब से पॉसिबल नहीं हो पाएगा, फिर भी मैं कोशिश करूँगा, बट ये वीडियो आप लोग ज़रूर से कंप्लीट वॉच करना। सभी प्लेयर्स के आपको पूरे स्टैट्स बता दूंगा, अच्छे से सारी चीज़ें समझा दूंगा, बस वीडियो कंप्लीट देखना। कंप्लीट वीडियो देखने के बाद में आप लोग खुद से अपना बहुत बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन यहाँ पे इजीली बना लोगे। उससे पहले चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। आगे आने वाला जो भी मैच होगा सबकी वीडियोज़ आपको मिलेंगी, तो जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और सबसे पहले आप लोग हमारी वीडियो को वॉच कर पाओगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से ऑन कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, लाइक बहुत कम करते हो मेरा भाई, वीडियो को लाइक कर दिया करो यार, आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो फिर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। इस मैच की जो फाइनल टीम रहेगी या फिर वीडियो के बाद की जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होगी वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिलेगी। तो अब Telegram Channel के साथ में किस प्रकार ज्वाइन करना है, इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर आपको टॉप में पिन comment मिलेगा, वहाँ पे लिंक है, ज्वाइन कर सकते हो, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर जाओगे तो वहाँ पर भी आपको लिंक मिल जाएगा, सिंपली ज्वाइन कर सकते हो। देखो बारह हज़ार चार सौ प्लस मेंबर्स ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं, तो आप लोग भी आ जाइए, जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स या फिर जो भी फाइनल टीम होगी आपको Telegram Channel पर ज़रूर से मिलेगी। किस प्रकार से Telegram Channel को ज्वाइन करना है सब कुछ यहाँ पे लिख दिया है, तो अच्छे से रीड करके Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। अब देखो बैट्समैन वर्सेस बॉलर्स के मैचअप्स के बारे में बात करेंगे। कल के मैच में भी देखा होगा हमने भाई डिफरेंशियल पिक्स को ट्राई किया था और अपनी डिफरेंशियल पिक्स जो थी वो भाई बहुत ही बढ़िया गई थी। तीन से चार जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स थे वो हमने ड्रॉप कर रखे थे, इसलिए मैंने आपको बोला था कि भाई आने वाला जो भी मैच होगा सभी मैचेस के अंदर मैं देखो थोड़ा सा रिस्की टीम लेके चलूँगा, आपको पहले क्लियर कर दिया था। तो यहाँ पे बात करें सबसे पहले शुभमन गिल के बारे में। देखो सिराज के सामने एक बार भी आउट नहीं हुए, केवल हर्षल पटेल एकमात्र ऐसा बॉलर बेंगलोर की टीम में जो शुभमन गिल को सिर्फ एक ही बार आउट कर पाया है, बाकी कोई भी ऐसा बॉलर नहीं है जिसने शुभमन गिल का विकेट निकाला हो। लेकिन एक चीज़ और नोटिस करने वाली यहाँ पे देखो, जोश हेजलवुड के सामने ज़्यादा नहीं खेले हैं, वानिंदु हसरंगा के सामने भी ज़्यादा नहीं खेले, मैक्सवेल को तो यार ये तो देखो एक पार्ट टाइमर बॉलर है, इसको आप लोग हटा दीजिए, ठीक है। लेकिन सिराज के सामने इक्कीस बॉल ऑलरेडी खेल चुके हैं। अब सिराज के सामने तो लगता है कि भाई ये बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं, लेकिन इनको अगर कोई परेशान कर सकता है तो वो मेरे हिसाब से जोश हेजलवुड हो सकते हैं। अगर जोश हेजलवुड को ये बढ़िया खेल गए तो आज के मैच में अकॉर्डिंग टू मी यार शुभमन गिल के बल्ले से आपको एक अच्छे रन ज़रूर से देखने को मिलेंगे, मतलब एक अच्छा स्टार्ट मिल जाएगा। बाकी बड़ी पारी में कन्वर्ट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे वो यार देखो इनके ऊपर डिपेंड करेगा।
अगर पाँच छः ओवर इन्होंने बढ़िया निकाली है तो उसके बाद में इनका सामना हर्षल पटेल और वानिंदु हसरंगा के साथ में होगा। अब स्पिन को ये बढ़िया खेले थे, अगर वानिंदु हसरंगा के सामने ओवर अटैकिंग के चक्कर में ना पड़े तो वहाँ पे भी अच्छे खासे रन कर सकते हैं। मतलब पचास प्लस की पारी फिर शायद इनको, यानी कि इनके बल्ले से आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन फिर से बता दूँ, जोश हेजलवुड हो सकता है कि भाई थोड़ा सा इनको परेशान कर सकते हैं। अगर इनको थोड़ा संभल के बैटिंग कर ली जाएगी तो शुभमन गिल के बल्ले से आपको रन निकलते हुए शायद आज के मैच में ज़रूर से दिख सकते हैं। उसके बाद में साहा की बात करेंगे। लास्ट मैच में आपको क्या बोला था भाई वीडियो के अंदर, साहा आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक जिसको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। पचास प्लस की पारी के लिए कितनी शानदार पारी थी आपने देखा भी होगा। और आज के मैच की बात करूँ, भाई साहब का परसेंटेज सिलेक्शन देखो पिचहत्तर परसेंट से ऊपर है, लेकिन मैच स्टार्ट होगा तब तक ये शायद अस्सी बयासी के आसपास भी जा सकता है। तो आज के मैच में रिद्धिमान साहा की कितनी इंपॉर्टेंट पिक बन चुके हैं आपको भी पता होगा, लेकिन ये चीज़ स्टार्ट किसने करी थी भाई, हमने स्टार्ट करी, क्योंकि सब लोग दूसरे विकेट कीपर के पीछे भागते थे, लेकिन हम रिद्धिमान साहा को टीम में पिक करते थे। अब दुनिया भाई इनको टीम में आके लेने वाली है, ठीक है। तो अपना किया गया जो ट्रेंड है अब दुनिया वो फॉलो करेगी। तो यहाँ पर बात करें, देखो सिराज के सामने दो बार आउट हो चुके हैं, हर्षल पटेल के सामने दो बार। तो आज के मैच में जहाँ तक मुझे लगता है कि भाई रिद्धिमान साहा के चलने के चांसेस मुझे कम दिख रहे हैं, मैं आपको जेनुअनली बोलूँ। बाकी देखो यार क्रिकेट है, ठीक है, हो कुछ भी सकता है यार, कोई भी प्लेयर रन्स कर सकता है, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है वो। लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि रिद्धिमान साहा आज के मैच में शायद उतना बढ़िया फॉर्म ना दिखा पाएँ, क्योंकि सिराज के सामने भी अठारह बॉल में दो बार आउट है और जोश हेजलवुड यार एक क्वालिटी बॉलर है भाई, ऑस्ट्रेलियन बॉलर है जो इतना ईजिली रन्स नहीं करने देगा रिद्धिमान साहा को। तो स्टार्टिंग के अंदर थोड़ा सा रिद्धिमान साहा को दिक्कत ज़रूर महसूस होगी। अगर हाँ इतना हो सकता है सिराज और हेजलवुड का अगर बढ़िया खेल गए, अगर थोड़ा सा रुक के बैटिंग करने की कोशिश करें इन दोनों के सामने, फिर हो सकता है कि साहा आपके लिए अच्छे खासे रन्स कर दे। वरना भाई देखो इन दोनों में से कोई एक ऐसा बॉलर हो सकता है जो आज के मैच में साहा का विकेट निकाल सकता है। तो साहा के बारे में आपको ये चीज़ ध्यान रखनी। बाकी हर्षल पटेल के सामने दो बार, अगर यहाँ से बचेंगे तो भाई मिडल ओवर के अंदर फिर हर्षल पटेल के सामने इनका सामना होगा। तो आज के मैच में साहा के आंकड़े तो देखने के बाद में ऐसा ही लगता है कि भाई थोड़ा सा शायद ये दिक्कत महसूस कर सकते हैं और शायद आज के मैच में उतने रन्स आपको इनके बल्ले से देखने को ना मिले। अब नीचे आ जाइए, हार्दिक पांड्या की बात करते हैं। अब देखो हार्दिक पांड्या को दुनिया भाई कैप्टन वाइस कैप्टन करने के पीछे भागेगी, लेकिन यार एक चीज़ मुझे समझ नहीं आ रही कि हार्दिक पांड्या बॉलिंग नहीं कर रहे हैं और बॉलिंग नहीं करेंगे तो फिर कैप्टन वाइस कैप्टन करना कहाँ तक सही होगा, ये आप भी सोच सकते हो। बैटिंग में किसी की गारंटी नहीं होती भाई कितने रन्स करे कितने ना करे, लेकिन अगर यहाँ पे हार्दिक पांड्या एटलीस्ट दो तीन ओवर भी डाल देना तो भी यार इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करने का सोचा जा सकता है। लेकिन देखो बल्ले के साथ में भी इन्होंने डेफिनेटली अच्छे रन्स करे हैं, उसमें कोई बात नहीं है, तो आप लोग ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोग स्मॉल लीग खेलने वाले हो तो भाई ये प्लेयर देखो एक कॉमन पिक है जो आपकी टीम में ज़रूर से होना ही चाहिए, चले ना चले वो एक अलग चीज़ है। यहाँ पे बात करूँ हर्षल पटेल एकमात्र बॉलर जिसने दो बार विकेट लिया भाई हार्दिक पांड्या का, और कितने बॉल में देखो केवल सात बॉल के अंदर, मतलब हर्षल पटेल के सामने हार्दिक पांड्या को थोड़ा सा दिक्कत महसूस ज़रूर होगी। बाकी के बॉलर्स के सामने ये बढ़िया खेल सकते हैं, लेकिन वानिंदु हसरंगा के सामने कैसा खेलेंगे वो देखने वाली चीज़ रहेगी, क्योंकि इनके सामने ज़्यादा नहीं खेले हैं, सिर्फ तीन ही बॉल खेली है। और वानिंदु हसरंगा एक क्वालिटी स्पिनर है जो इतना ईजिली भैया हिटिंग भी नहीं करने देगा, अगर ओवर अटैकिंग के चक्कर में आए तो भाई ये विकेट भी निकाल सकता है। तो हार्दिक पांड्या को थोड़ा सा टिक के बैटिंग आज के मैच में ज़रूर से करनी पड़ेगी।
उसके बाद में डेविड मिलर की बात करते हैं। सिराज के सामने एक बार आउट हो चुके, ग्लेन मैक्सवेल के सामने एक बार, लेकिन ग्लेन मैक्सवेल देखो यार एक पार्ट टाइमर बॉलर है, कोई रेगुलर बॉलर नहीं है। यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर बन सकती है कि डेविड मिलर जैसे ही बैटिंग करने आएंगे तो मैक्सवेल का यूज हो सकता है, बिकॉज यहाँ पे देखो मैक्सवेल करेंगे भैया राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलिंग और डेविड मिलर है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन, ठीक है। तो लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन के सामने right arm off break bowler का यूज़ यहाँ पे ज़रूर किया जा सकता है, तो वो एक चांस बन सकता है कि भाई डेविड मिलर के सामने मैक्सवेल का यूज़ हो, और हो सकता है कि उसके कारण भैया शायद ये विकेट भी निकाल ले या फिर इनकी पिटाई भी हो सकती है। तो दोनों केसेस बन सकते हैं। होगा क्या यार वो तो मैच की सिचुएशन या फिर प्लेयर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस प्रकार से खेलते हैं। बाकी ऐसा कोई बॉलर बीच में मुझे नहीं दिखा जो ज़्यादा परेशान कर पाया हो, लेकिन वानिंदु हसरंगा एक क्वालिटी स्पिनर आपको मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्योंकि मिडल ओवर्स के अंदर भाई देखो यही बॉलिंग करेंगे, ठीक है। अब इनके सामने ये ज़्यादा तो नहीं खेले, बाकी आज के मैच में यार कैसा खेल पाएंगे कहना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन इनका जो बैटल रहेगी वो देखने में अपने को ज़रूर से मज़ा आएगा। डेविड मिलर वर्सेस वानिंदु हसरंगा, या फिर मैं ये कहूँ कि डेविड मिलर वर्सेस कौन भाई, हर्षल पटेल, क्योंकि हर्षल पटेल भी आपको पता है कि भाई मिडल ओवर्स के अंदर बॉलिंग करने आएंगे। तो ये दो बॉलर्स के सामने डेविड मिलर कैसा खेलते हैं वो चीज़ देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। अब नीचे आ जाइए बेंगलोर की टीम की बात करते हैं। सबसे पहले फाफ डु प्लेसिस के बारे में देख लेते हैं। यहाँ पे देखो तो सम्मी के सामने दो बार आउट हो चुके, राशिद खान के सामने दो बार आउट हो चुके। अब देखो यश दयाल और यहाँ पे फर्गूसन या फिर मैं बात करूँ एल्जेरे जोसेफ, इनके सामने नहीं खेले तो इनके सामने कहना मुश्किल है कैसी बैटिंग ये कर पाएंगे, लेकिन थोड़ी सी पेस होगी, थोड़ा सा अगर गति के साथ में बॉल करी जाएगी तो शायद इनको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। लेकिन ये भी बन सकता है कि फाफ डु प्लेसिस भाई इनिशियल ओवर के अंदर शायद मोहम्मद शमी को ही अपना विकेट दे दें, तो ये भी एक केस बन सकता है। लेकिन अगर यहाँ पे फाफ डु प्लेसिस को बढ़िया बैटिंग करनी है और अपनी टीम के लिए रन करने, तो सबसे पहले तो सम्मी के सामने थोड़ा सा टिक के बैटिंग करनी पड़ेगी। देखो रन से सम्मी के सामने ज़रूर कर रखे हैं, फोर्टी सेवन बॉल में एट्टी टू रन से अच्छे रन कर रखे, लेकिन विकेट भी दो बार दे रखा है। तो यहाँ पे एक परसेंट चांस तो बन सकता है कि यार फाफ डु प्लेसिस का विकेट सम्मी के अगेंस्ट जा सकता है। बाकी यश दयाल या फिर लॉकी फर्ग्यूसन के सामने कैसा खेलेंगे वो देखने वाली चीज़ रहेगी। अब यहाँ पे देखो यश दयाल है भैया लेफ्ट आर्म मीडियम या फिर लेफ्ट आर्म फास्ट भी आप लोग बोल सकते हो, ठीक है। लेफ्ट आर्म मीडियम में बोलो, शायद उतनी ज़्यादा गति इनके पास में नहीं है, लेकिन यहाँ पे फाफ डु प्लेसिस को अगर मैं बात करूँ लेफ्ट आर्म मीडियम या फिर लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर होती है, तो भैया यहाँ पे यश दयाल के सामने भी इनका विकेट जा सकता है, बट अभी तक खेले नहीं है तो देखना पड़ेगा कैसी बैटिंग इनके सामने कर पाएंगे। फर्गूसन की करंटली फॉर्म उतनी बढ़िया नहीं चले, जिस मैच में मैं इस बंदे को टीम से ड्रॉप करता हूँ भाई ये तीन चार विकेट लेके जाता है, जिस मैच में मैं इसको टीम में पिक करता हूँ भाई ये बिल्कुल फ्लॉप जाता है, सिर्फ पिटाई होती है, चार ओवर के अंदर चालीस पैंतालीस रन देके जाता है। अब थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि भाई फर्गूसन को टीम में ट्राई करे या फिर ना करे। राशिद खान तो आपको पता है कि भाई क्वालिटी स्पिनर है, टीम में रखना ही रखना है, ड्रॉप नहीं कर सकते आप लोग। इवन बैटिंग में भी अपनी टीम के लिए बहुत अच्छी पारियां खेल रहा है, दो मैच ऑलरेडी अपनी बैटिंग के दम पे अपनी टीम को जिता चुका है। है तो मेन बॉलर बट अपनी बैटिंग के दम पे दो मैचेज ऑलरेडी जिता चुका है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा राशिद खान, ध्यान रखना। उसके बाद में हार्दिक पांड्या मेरे हिसाब से बॉलिंग शायद नहीं करेंगे। अब विराट की बात करते हैं, देखो ये थोड़े से इंटरेस्टिंग चीज़ है।
विराट का बल्ला अब तक भाई देखो बिल्कुल शांत चला है। एक ही मैच ऐसा था जिसमें शायद इन्होंने 40 प्लस या फिर 30 प्लस की पारी खेली थी, उसके अलावा किसी मैच में रन्स नहीं निकले। हर मैच में अगर आप लोग नोटिस करोगे तो ये पावर प्ले के अंदर ही अपना विकेट देके जा रहे हैं। अब आज के मैच में भी भाई चीज़ें इतनी ज़्यादा आसान विराट के लिए नहीं रहने वाली, क्योंकि सम्मी देखो इनको ऑलरेडी फोर्टी बॉल में भाई चार बार आउट कर चुके हैं। दयाल के सामने खेले नहीं है, कैसी बैटिंग करेंगे देखना पड़ेगा, क्योंकि लेफ्ट हैंडेड या फिर लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलर के सामने वैसे भी ये इतना अच्छा नहीं खेलते, तो यश दयाल के सामने कैसा खेल पाएंगे। फर्गूसन के सामने 26 में चवालीस कर रखे, मीन्स उनके सामने चांसेस है कि भाई बढ़िया बैटिंग कर जाए। राशिद के सामने देखोगे एक बार आउट हो चुके, अल्जारी जोसेफ के सामने तीन बार, लेकिन ये देखो ओडीआई मैचेस की मैं बात कर रहा हूँ। हार्दिक पांड्या के सामने एक बार आउट हो चुके, लेकिन हार्दिक पांड्या शायद बॉलिंग नहीं करेंगे। तो आज के मैच में भी अगर विराट को रन्स करने हैं तो सबसे पहले तो भाई पावर प्ले के अंदर टिक के बैटिंग करनी पड़ेगी। सबसे मेन जो इनका फोकस होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि एटलीस्ट तीन से चार ओवर, कम से कम चार ओवर इनको थोड़ा सा टिक के बैटिंग करनी पड़ेगी, रन्स नहीं भी निकले। अगर चार पाँच ओवर के अंदर इनके पाँच सात रन्स भी आते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बट थोड़ा सा टिक के बैटिंग करेंगे तो बाद में भाई अच्छे रन्स कर सकते हैं, क्योंकि सम्मी के सामने थोड़ी सी दिक्कत महसूस होगी। चार बार ऑलरेडी सम्मी इनको आउट कर चुके हैं। अब देखो यहाँ पे यश दयाल फर्गूसन के सामने कैसा खेलेंगे वो कहना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि अब तक उनके सामने ज़्यादा नहीं खेले। फर्गूसन के सामने तो रन्स कर रखे डेफिनेटली, लेकिन यश दयाल के सामने कैसा खेलेंगे वो देखने वाली चीज़ रहेगी। अब वहाँ से निकल के आएंगे तो देखो मिडल ओवर्स के अंदर राशिद खान के सामने सामना होगा भाई, तो जहाँ पे इतनी ज़्यादा चीज़ें इनके लिए आसान नहीं होगी। तो आज के मैच में सीधी सी बात इतनी है कि विराट को अगर बढ़िया परफॉर्म करना है तो भाई आज के मैच में थोड़ा सा टिक के बैटिंग स्टार्टिंग के अंदर ज़रूर करनी पड़ेगी। बाउंड्रीज़ को छोड़ दो, सिंगल डबल्स में काम कर लो अपना, लेकिन जब मेन बॉलर्स हटेंगे तो आप रन्स ईजिली कर सकते हो। तो वो मेरे हिसाब से आज चीज़ सोच के आनी चाहिए विराट को। बाकी देखते किस प्रकार की बैटिंग कर पाएंगे। नीचे आओगे ग्लेन मैक्सवेल, सम्मी ऑलरेडी एक बार आउट कर चुके, राशिद एक बार आउट कर चुके, वन डाउन बैटिंग करने आएंगे या फिर देखो रजत पाटीदार को भी वन डाउन भेजा जाएगा, तो यहाँ पे सेकंड डाउन फिर आपको मैक्सवेल देखने को मिलेंगे। अब मैक्सवेल के आंकड़े राशिद के सामने देखो इकसठ बॉल में अड़सठ रन है, एक बार आउट हो चुके, लेकिन देखो आउट सिर्फ एक बार हुए भाई, उतनी ज़्यादा मतलब इतनी शायद दिक्कत महसूस ना हो, लेकिन रन्स भी ज़्यादा नहीं है, सिर्फ सिक्सटी एटी रन है, मतलब दिक्कत तो महसूस होती है, बट अपना विकेट ये थ्रो नहीं करते राशिद के सामने। सम्मी के सामने एक बार आउट हो चुके, लेकिन अगर वही चीज़ है, अगर देखो चार से पाँच ओवर में विकेट नहीं गिरता है ना, तो फिर सम्मी के सामने मैक्सवेल नहीं आ पाएंगे, आपको पता है, क्योंकि फिर सम्मी आपको सीधा सीधा भैया डेथ में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। मिडल ओवर्स के अंदर आएंगे भी तो ये देखो ग्यारह से बारह ओवर के बाद में फिर एक ओवर डालने आएंगे बीच में अगर बॉलिंग करेंगे तो। तो वो चीज़ ध्यान में रखते हुए हो सकता है कि मैक्सवेल के बल्ले से आज के मैच में आपको अच्छी पारी देखने को मिल जाए, लेकिन तभी भैया जब ये राशिद खान के सामने थोड़ा सा टिक के बैटिंग करे, उनके सामने ओवर अटैकिंग के चक्कर में जाएंगे तो राशिद भाई फंसा लेंगे, नहीं छोड़ने वाले। नीचे आओगे दिनेश कार्तिक की बात करता हूँ, बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है यार, तो कहना मुश्किल है कि किस प्रकार की पारी इनसे देखने को मिले। मोहम्मद शमी दो बार आउट कर चुके, राशिद खान दो बार आउट कर चुके, एल्जरे जोसेफ एक बार, लेकिन वो भी सिर्फ ओडीआई मैचेस के अंदर, तो मतलब ठीक ठाक बैटिंग कर लेंगे। बाकी बिल्कुल डेथ में आएंगे तो शमी थोड़ा सा परेशान कर सकते हैं। राशिद के ओवर बचा के रखे जा सकते हैं भाई लास्ट के लिए, कम से कम एक ओवर शायद बचा सकती है गुजरात टाइटंस की टीम।
बाकी देखो यहाँ पे एलजेरे जोसेफ की भी ऑप्शन है, लेकिन जोसेफ का बॉलिंग में उतनी ज़्यादा मुझे देखो वो चीज़ नहीं देखने को मिली, क्योंकि पिटाई काफ़ी ज़्यादा हो रही है। फर्गूसन दूसरी साइड से काफ़ी बुरे पिट रहे हैं भाई, तो डेथ ओवर निकालना इतना ज़्यादा आसान नहीं होगा। लेकिन मोहम्मद शमी एक इंपॉर्टेंट बॉलर इनके लिए ज़रूर बनेगा आज के मैच में, क्योंकि कोई भी प्लेयर अगर आप उठा के देखोगे मेन प्लेस में तो सबके सामने शमी के आंकड़े बहुत बढ़िया है। तो आज के मैच में शमी आपके लिए अच्छी पिक बनेंगे। जब जब यहाँ पे फर्स्ट अगर बॉलिंग करने आती है गुजरात टाइटंस की टीम, तो शमी को एज ए डिफरेंशियल आज के मैच में एक बार फिर से आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। क्यों कर सकते हो रीज़न बता दो, अगर स्टार्टिंग के अंदर विकेट नहीं भी मिलेगा तो हो सकता है कि भाई डेथ ओवर में विकेट निकाल ले, तो उसके चांसेस बन सकते हैं। तो थोड़ा सा सोच समझ के चीज़ें ट्राई करना, एक एक प्लेयर का आपको डीपली बता दिया है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने यहाँ तक कंप्लीट देखा होगा। एक बार आपको मैं कॉमन टीम बता दूँ कि आज के मैच में कॉमन प्लेयर्स आपके लिए कौन से बन सकते हैं। यहाँ पे बात करूँ देखो सेफ ऑप्शन में तो भाई रिद्धिमान साहा रहेंगे, लेकिन आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ आज के मैच में चांसेस काफ़ी कम दिख रहे हैं मुझे रिद्धिमान साहा के बल्ले से रन निकलने के। बाकी क्रिकेट है भाई, हो कुछ भी सकता है, ध्यान रखना। अब देखो दिनेश कार्तिक का बैटिंग ऑर्डर ये ज़्यादा नीचे कर रहे हैं, उस वजह से इनको टीम में पिक करने का मन नहीं करता। बिकॉज यार मान लीजिए अगर बेंगलोर का टॉप ऑर्डर कोलैप्स नहीं किया तो फिर कार्तिक की ज़्यादा बैटिंग भाई नहीं आएगी, सिर्फ ये हिटिंग करने आएंगे और उसका चक्कर में भैया देखो रन से निकल भी सकते हैं और विकेट भी जा सकता है। वो चीज़ सोच के यार कार्तिक को टीम में पिक करने का मन नहीं करता, तो सेफ जाने के लिए साहा को ही टीम में रख लो। बैटिंग सेक्शन में आओगे Faf du Plessis, Shubman Gill important रहेंगे, विराट के साथ में जा सकते हो। लेकिन वही चीज़ एक बार फिर से बोलूँगा, विराट को भाई चार पाँच ओवर थोड़ा सा टिक के बैटिंग करनी पड़ेगी अगर रन्स करने आज के मैच में, तो फिर भी चलिए यार थोड़ा सा रिस्क ले लेते भाई, विराट के साथ में टीम में चले जाते हैं। आपको नहीं लेना हो भाई ड्रॉप कर देना, फिफ्टी नाइन परसेंट सिलेक्शन है। ऑलराउंडर सेक्शन में आओगे हार्दिक पांड्या, ग्लेन मैक्सवेल, दो कॉमन पिक्स रहेंगी। बॉलिंग सेक्शन में शम्मी, हेजलवुड जरूर टीम में रखने वाला हूँ, राशिद मेरी टीम में, वानिंदु हसरंगा मेरी टीम में, हर्षल पटेल मेरी टीम में। यहाँ पे देखो मेरी टीम ऑलरेडी ग्यारह प्लेयर्स की क्रिएट हो चुकी है, लेकिन आपको मैं एक बार बता दूं यार इस टीम को मैं फाइनल टीम नहीं रखने वाला, मैं ज़रूर से चेंजेस करूंगा क्योंकि टॉस के ऊपर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करेगी। फर्स्ट बॉलिंग या फिर सेकंड बैटिंग या फिर सेकंड बॉलिंग कौन सी टीम करेगी उस केस में मुझे चेंजेस ज़रूर करने पड़ेंगे, तो चेंजेस मैं ज़रूर से करूँगा। बट एक आपको आइडिया आ जाएगा इस टीम से कि आप लोग सेफ प्लेस के साथ में कैसे जा सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट देखा होगा, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक आप लोग ज़रूर से कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। आगे जिस मैच की वीडियो अपलोड होगी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप में पिंड comment है, लिंक आपको मिल जाएगा, सिंपली ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म ज़रूर करेगी।